आज उन्हें हम दोनों को भुलाया था, वो सकता है वो अन्य दरों से भी अलग-अलग बात करें हमने आज उन्हें ये कहा कि संसद 21 तारिक से शुरू हो रही है 21 को साइव का दिवेशन है उसमें तो हम आएंगे लेकिन 22 तारिक को आप सुबह ही जेपीसी का ऐलान करें अगर आप चाहते हैं कि संसद का संसद चले तो 22 तारिक को सुबह आप जेपीसी का ऐलान करें और अगर जेपीसी का ऐलान होता है तो निश्चित तोर पर हम संसद चलाएंगे क्योंकि हम चाहते हैं संसद चले और हम पहले भी बहुत बार ये कह चुके हैं कि हम चाहते हैं संसद चले पता नहीं क्यों सरकार अड़ी हुई है तो सरकार अड़ीय लवया खत्म करें और 22 तारीक की सुबह ही जेपीसी दे दे ताकि उसके बाद से प्रश्मकाल शुरू हो त आजन के साथ चिदमरम जी थे, ग्री मन्परी, एंटनी जी थे, रक्षा मन्परी, संसधी कायर मन्परी थे, पावन रंसल जी और साथ में गुलाम नभी आजाद जी को इनों ने बुड़ा रखाता है तो सभी सीनियर मिनिस्ट्रस के सामने ये बात हुई और हमने अपनी बात द्रड़ता से दुबारा दोहरा दी है कि ये भी कह दिया कि बाइस तारी की सुबह अगर जेपीसी की बुचना हो जाती है तो संसध चल जाएगी मैं जाएगी बात करने के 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 बात कर देते हैं एक पर कर्यार भी चाहिके छॕनिसे एंकषा minder अन उचेत फार्ट टेन मेट करें यह कंवा हुसां लितारग पार्ट टो फिरी सिर्थार्ट टॉर्ट आपड़े लिऑ इनमिके कंव तो सब्टार्ट अनुप टोप सेक्डाव तो यहां नर्मी दिखी के वर्ना बुलाते ही अगर पिछली बार की बात से उन्हें लगगा था बहुत साफ कि जड़ेगी इसले हम काफी आशाबादी होकर आए हैं आशानवित हैं आशाब से तो फिस चांवे नियुगंख रुस को बिामा को पैया डिया हैं मैं डियुति बात साफ क्वेंगा थेखी को सिर्ट इस बात स्थेति गुटने